हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel platform of geography में। दोस्तों, आप Geography से रिलेटेड किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं top 10 geography privious year questions। तो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं ये, एग्जाम में काफ़ी टाइम पूछे गए हैं ये क्वेश्चंस। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक रबड़ उत्पादित करने वाला राज्य है। भारत में सबसे अधिक रबड़ उत्पादित करने वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार या फिर केरल। तो दोस्तों, आप भी राइट आंसर कर सकते हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में, और लास्ट में आप हमें अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा, 10 में से आपके कितने क्वेश्चंस आपके राइट हुए हैं। तो चलिए यहाँ पर राइट आंसर देख लेते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 केरल। तो भारत, अ, विश्व, भारत विश्व में प्राकृतिक रबड़ का चौथा बड़ा उत्पादक देश है और भारत में 8.9% रबड़ का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, और भारत में रबड़ के उत्पादन में केरल का प्रथम स्थान है और केरल में 88.4% रबड़ का उत्पादन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूगोल में अक्षेत्रीय विभिन्नता की संकल्पना का जनक माना जाता है। रेटजेल को, मार्थे को, हेटनर को या फिर कार्ल रिटर को। तो क्या क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? भूगोल में अक्षेत्रीय विभिन्नता की संकल्पना का जनक माना जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन थर्ड हेटनर को। तो दोस्तों हेटनर भौतिक और प्रादेशिक भूगोलवेत्ता थे। विस्तृत यात्राओं के उपरांत उन्होंने शोध पत्र लिखे और उनकी एक पुस्तक यूरोप सन 1909 में, किस सन में? 1909 में प्रकाशित हुई और उसके अनुसार भूगोल एक अक्षेत्र विवरण विज्ञान है या फिर हम कह सकते हैं कि प्रदेशों का अध्ययन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुहान औद्योगिक प्रदेश कहाँ है? चीन में, इटली में, फ्रांस में या फिर जापान में। तो दोस्तों क्वेश्चन थर्ड का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट चीन में। तो चीन के मध्य यांगटीसी घाटी में लियानहू बेसिन में वुहान चांगसा एक महत्वपूर्ण औद्योगिक केंद्र है। वुहान में लोहा इस्पात उद्योग 1950 में स्थापित किया गया था। कब स्थापित किया गया था? 1950 में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया? ठीक है, तो निम्न में से किस वर्ष भारत सरकार द्वारा केंद्रीय प्राधिकरण गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया? चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है उन्नीस सौ पिचहत्तर, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ पिचासी या फिर उन्नीस सौ पचानवे में। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड उन्नीस सौ पिचासी में। तो भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन उन्नीस सौ पिचासी में किया गया था। तो फ्रेंड्स, गंगा कार्य योजना की शुरुआत अठारह सौ पिचासी में गंगा प्राधिकरण के गठन के साथ प्रारंभ हुई और इसके प्रथम चरण के अंतर्गत 25 नगरों, कितने नगरों? 25 नगरों कस्बों के मल जल को शोधित करने की योजना को 31 मार्च 2006 को समाप्त कर दिया गया और द्वितीय चरण उन्नीस सौ पचानवे शुरू किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी सबसे कम है? पंजाब, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु या फिर बिहार। तो राइट आंसर आप हमें बताइए वीडियो के कमेंट बॉक्स में। तो निम्नलिखित में से किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी सबसे कम है? तो राइट ऑप्शन आप हमें कमेंट कीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option two Madhya Pradesh. So friend, जलोढ़ मृदा भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में फैली हुई है, जिसका क्षेत्रफल चौदह दशमलव पच्चीस लाख वर्ग किलोमीटर है और जो भारत के तैंतालीस प्रतिशत क्षेत्र को धारित करती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स सबसे कम यह मध्य प्रदेश के क्षेत्रों में पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रादेशिक भूगोल भूगोल का क्रोड़ है, यह कथन किसका है? तो क्या पूछा गया है क्वेश्चन में? प्रादेशिक भूगोल भूगोल का क्रोड़ है, यह कथन किसका है? तो हमें बताना है कि यह कथन किस भूगोलवेत्ता का है। ऑप्शन देख लेते हैं। डिकिंसन का, सेकंड ऑप्शन है हार्टशोर्न का, बलांश का या फिर हर्बर्टसन का। तो चलिए फ्रेंड्स राइट आंसर देख लेते हैं। तो क्वेश्चन सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड बलांश। तो बलांश महोदय ने प्रादेशिक भूगोल को भूगोल का क्रोड़ माना है और इन्हें मानव भूगोल का संस्थापक एवं संभववाद की विचारधारा का जन्मदाता भी माना जाता है। और ब्लांच के अनुसार फ्रेंड भूगोल का मुख्य उद्देश्य पृथ्वी के धरातलीय खंड और लघु समरूप क्षेत्र में मानव एवं पर्यावरण के संबंधों का अध्ययन करना है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपानगर का संबंध किस उद्योग से है? तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? नेपानगर का संबंध पूछा गया है कि किस उद्योग से है। ऑप्शन देख लेते हैं। खाद, सेकंड ऑप्शन है अखबारी कागज, थर्ड ऑप्शन है साड़ियाँ, फोर्थ ऑप्शन है ऊनी वस्त्र। चलिए फ्रेंड राइट आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, अखबारी कागज से, कागज उद्योग से नेपानगर का संबंध है। तो देश में अखबारी कागज की पहली मिल नेपानगर मध्य प्रदेश में 1955 में लगाई गई। ठीक है, तो कब लगाई गई? 1955 में, 1955 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कथन किस भूगोलविद ने कहा है? परिवर्तन प्रकृति का नियम है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि भूगो, किस भूगोलविद ने कहा है या भूगोलवेत्ता ने कहा है परिवर्तन प्रकृति का नियम है। ऑप्शन देख लेते हैं, ब्रून्स ने, ब्लांश ने, हम्बोल्ट ने या फिर हंटिंगटन ने। तो यह कथन हमें बताना है कि किस भूगोलवेत्ता का है, परिवर्तन प्रकृति का नियम है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option first, Jean Brunhes. So friends Jean Brunhes ने अन्योन्य क्रिया का विचार वाइडल डी ला ब्लांच से प्राप्त किया था और ब्रुन्स ने कहा भौतिक प्रकृति की शांति उनके परिणामों संबंधों में तथा उन संबंधों के परिणामों में एक दूसरे से बंधे हुए हैं। ठीक है, तो यह कथन परिवर्तन प्रकृति का नियम है जीन ब्रुन्स ने दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गल्फ स्ट्रीम किस महासागर से संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है उत्तरी प्रशांत महासागर, हिंद महासागर से, उत्तरी अटलांटिक महासागर से, या फोर्थ ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या पूछा गया है क्वेश्चन में? गल्फ स्ट्रीम धारा पूछी गई है कि यह किस महासागर से संबंधित है। राइट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन का ऑप्शन थर्ड, उत्तरी अटलांटिक महासागर से। तो गल्फ स्ट्रीम जलधारा उत्तरी अटलांटिक महासागर की धारा है। तो सो फ्रेंड्स यह उत्तरी अटलांटिक महासागर की गर्म धारा है।
और मैक्सिको की खाड़ी में उत्पन्न होने के कारण इसको गल्फ स्ट्रीम के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक आराम कुर्सी पर बैठने वाला दार्शनिक भूगोलवेत्ता था? ऑप्शन देख लेते हैं, कांट, हम्बोल्ट, रेटजेल या फिर वारिनियस। सो क्या पूछा गया है क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से कौन एक आराम कुर्सी पर बैठने वाला दार्शनिक भूगोलवेत्ता था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, कांट। तो 18वीं शताब्दी के जर्मनी भूगोलवेत्ताओं में इमैनुअल कांट महत्वपूर्ण थे। कांट अपने विचारों की जांच करने हेतु केनिग्सबर्ग ने विश्वविद्यालय में 40 वर्षों तक भूगोल विषय का अध्ययन किया। कितने वर्षों तक किया? 40 वर्षों तक इन्होंने भूगोल विषय का अध्ययन किया। इसी कारण इनको आराम कुर्सी में बैठा रहने वाला दार्शनिक भूगोलवेत्ता कहते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थे टॉप टेन एमसीक्यू Geography के। तो ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, एग्ज़ाम में आपको मिलते ही रहते हैं। यूजीसी नेट एग्ज़ाम में भी ये रिपीट होते रहते हैं और, अ, PGT Geography में UPSSSC PET exam के लिए भी ये, अ, वीडियो इम्पोर्टेंट हो जाएगी, क्योंकि Geography के टेन मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। सो फ्रेंड्स, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और बने रहिए आप हमारे चैनल के साथ में। आगे भी आपको ऐसी हेल्पफुल वीडियो मिलती रहेंगी।